मैं Gonu, आप देख रहे हैं अपना चैनल Gonu Mishra. तो आज आप लोग के लिए एक नई जानकारी लेकर आया हूं, तो चलिए शुरू करते हैं। राम नाम की क्या कीमत है, चलिए जानते हैं इस वीडियो में। पूरी जानकारी के लिए पूरी ऑडियो ज़रूर अंत तक सुनें। दो भाई थे, जिसमें एक भाई पूजा पाठ करने वाला, संत गुरुओं का आदर करने वाला था और दूसरा गंदे काम, शराब, लूट, चोरी करने वाला था। पहला भाई अपने घर पर हमेशा गुरुओं और साधुओं को लाता और उन्हें भोजन करवाता था, लेकिन दूसरा भाई उन साधुओं को गाली देता और कहता, तुम सभी ढोंगी हो। पहले भाई को चिंता होने लगी कि यदि मेरा भाई इस तरह रहा और धर्म के रास्ते पर न चल पाया तो आगे चलकर वह बर्बाद हो जाएगा। एक रोज उसने फिर से अपने जान पहचान के सिद्ध महात्माओं को अपने घर खाने पर बुलाया। दूसरा भाई फिर से शराब पीकर आया और उन संतों को गाली देता हुआ अपने कमरे में चला गया। पहले भाई ने उन संतों को पूरी बात बताई और कहा, क्या आप मेरे भाई को कल्याण करके उसे सुधार सकते हैं? संतों ने कहा, हाँ, ये तो बहुत आसान है। पहले भाई ने कहा, इसका कल्याण कर दो, इसे सुधार दो। संत उस दूसरे भाई के कमरे में गए और उसके सीने पर बैठ गए और बोले, चल राम राम बोल। दूसरे भाई ने कहा, मैं नहीं बोलूँगा। संत ने कहा, बोल वरना मैं नहीं उठूँगा। दूसरे भाई ज़बरदस्ती दो बार राम राम कह दिया। अब कुछ सालों बाद उस दूसरे भाई की मौत हो गई और वो भगवान के पास पहुंचा। जब उसके कर्मों का हिसाब हो रहा था, दूतों ने कहा, इसने जीवन भर बुरे कर्म किए हैं जिसके लिए इसे नर्क में जगह मिलनी चाहिए, लेकिन उस संत के दबाव में आकर इसने दो बार राम राम कहा। दूतों ने उस दूसरे भाई से कहा, तुम्हें नर्क में जगह मिलेगी, लेकिन तुमने दो बार राम राम कहा है, उसके बदले मैं तुम अपनी कुछ इच्छा बता सकते हो और तुम्हें नर्क के लिए कुछ अच्छी सुविधा मिल जाएगी। दूसरे भाई ने यहाँ दिमाग लगाया और दूतों से कहा, ठीक है, मैं दो बार राम राम के बदले कुछ मांग लेता हूँ, लेकिन पहले ये तो बताओ राम राम की कीमत कितनी है। सीधी से बात है, मुझे भी पता चला मेरे अकाउंट में कितने पैसे हैं, ताकि मैं उन पैसों से सुविधाएं ले सकूं।
वहाँ खड़े दूत कंफ्यूज हो गए कि राम नाम की कीमत तो हमें नहीं पता। दूत ने सोचा, मैं किसी भगवान से ही पूछ लेता हूँ कि राम नाम की कीमत क्या है। दूत अपने यान में उस व्यक्ति को बिठाकर भगवान गणेश के पास जाता है और उनसे पूछता है, भगवान मैं दुविधा में हूँ, कृपया मुझे बताएं राम नाम की कीमत क्या है। दूत अपने यान में उस व्यक्ति को बिठाकर भगवान गणेश के पास जाता है, उनसे पूछता है, भगवान मैं दुविधा में हूँ, कृपया मुझे बताएं राम नाम की कीमत क्या है। गणेश भगवान कुछ देर सोचने के बाद बोले, इसका जवाब मुझे नहीं पता, इसका जवाब भगवान शंकर दे सकते हैं। दूत, दूसरा भाई और भगवान गणेश शंकर के पास जाकर उनसे यही सवाल पूछते हैं। भगवान शंकर भी थोड़ी देर सोचने के बाद कहते हैं, इसका जवाब तो भगवान श्री राम ही दे सकते हैं। दूत, दूसरा भाई, भगवान गणेश और भगवान शंकर एक ही रथ में बैठकर भगवान श्री राम के पास जाते हैं और उनसे वही सवाल करते हैं। भगवान श्री राम मुस्कुराते हुए उस दूसरे भाई को बुलाते हैं और कहते हैं, इधर आओ, मेरी गोद में बैठ जाओ। और जब वो उनकी गोद में बैठ जाता है तब भगवान श्री राम जवाब देते हैं, मैं ये तो नहीं बता सकता श्री राम नाम की कीमत क्या है, लेकिन ये बता सकता हूँ कि इसका प्रभाव कितना है कि गलत कर्म के बाद भी तुम अभी मेरी गोद में बैठे हुए हो। जो व्यक्ति अपने जीवन में सच्चे दिल से एक बार भी भगवान का नाम जप लेता, उसका जीवन सफल हो जाता है। इसलिए अपने धर्म गुरुओं के मार्ग पे चलो और भगवान में आस्था रखकर जीना शुरू करो, तुम्हारा जीवन बदल जाएगा। राम राम शब्द का महत्व हिंदी वर्णमाला में सत्ताईसवां अक्षर र आता है, आ की मात्रा दूसरा अक्षर है और म पच्चीसवां अक्षर है, इसलिए सब मिलाकर जो योग बनता है वो है सत्ताईस प्लस दो plus twenty five equal to fifty four, अर्थात एक राम का योग चौवन हुआ और दो बार राम राम कहने से एक सौ आठ हो जाता है। जब भी हम कोई जाप करते हैं तो एक सौ आठ बार हमें जाप करने के लिए कहा जाता है, लेकिन सिर्फ राम राम कह देने से ही पूरी माला का जाप हो जाता है। सभी को राम राम। अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो एक लाइक तो बनता है। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर दें ऐसी जानकारी पाने के लिए, और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। राम राम।